सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? आज हम फिर से लाइव ट्रेडिंग करने वाले हैं और फाइव के की ट्रेडिंग से ये पांचवा पार्ट है एंड इससे पहले हम चार पार्ट अपलोड कर चुके हैं। उम्मीद करता हूँ आप डेली रेगुलर पार्ट देख रहे होंगे और कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीख रहे होंगे। एंड अभी हम फिर से Finnifty में ट्रेडिंग करने वाले हैं एंड Finnifty की आज एक्सपायरी भी है, सो काफ़ी मज़ा आने वाला है। एंड कल के दिन शायद आ, हमने ट्रेडिंग की थी तो मार्केट टोटली अप ट्रेंड में था, लेकिन अचानक से ये एक डाउन तरफ की एक मूव आया देखो, और भाई साहब काफ़ी ज़्यादा मैं बोलता हूँ ट्रेडर ट्रैप हुए होंगे, काफ़ी ज़्यादा सेलर भी ट्रैप हुए होंगे, क्योंकि जो पुट आई है वो ट्रैप हुआ होगा, है ना। तो ये देखो मार्केट ना गिरने से पहले हमें बता भी देते हैं। अगर आप सही तरीके से आपने कैंडलस्टिक पैटर्न सीखा है, सही तरीके से आपने सीखा है ना, तो मार्केट देखो अचानक तो गिरती है, लेकिन वो अपने सही Level से गिरती है और अगर किसी को पता है ना तो वो भाई साहब कैप्चर कर भी लेगा उस मूव को। लेकिन देखो मैंने आपसे क्या कहा था कि मार्केट जब भी चलती है तो प्रॉपर मार्केट का एक रेसिस्टेंस होता है। जैसे कि देखो ये मैंने एक लाइन खींची तो काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर का आ, मतलब माइंडसेट ऐसा होता है कि मार्केट अगर यहाँ पर चल रही है तो मार्केट इसको छूने के बाद ही पड़ सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मैंने ये बताया भी था शायद आपको कल या नहीं बताया था। मार्केट की एक रेंज होती है, मतलब एक जोन होता है, वो जोन टोटली रेसिस्टेंस का होता है, यानी वो इस जोन में से कहीं से भी गिर सकता है, समझ रहे हो ना आप। तो इसी तरीके से सेम सिचुएशन ये बनी थी। ये मार्केट देखो पहले, आज से पहले काफ़ी दिन मतलब यहाँ पर मार्केट ने कंसोलिडेट किया, सस्टेंस किया था एंड उसके बाद इस Level को मार्केट ने नीचे की तरफ ब्रेक डाउन किया था। लेकिन फिर इस रेंज में जैसे ही मार्केट पहुंची तो फिर से यहाँ पर गिरा दिया गया मार्केट को। और मार्केट गिरने से पहले पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में यहाँ पर एक डोजी सॉरी हैमर कैंडल बनाई थी। देखो ये एक उल्टी हैमर कैंडल है जो कि आप देख रहे हो। उल्टी हैमर हैमर कैंडल बनाने के बाद मार्केट नीचे गिरना स्टार्ट हुई थी। अगर मैं आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में दिखाऊँ ना तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में कुछ ना कुछ आपको मिलेगा, ऐसे ही नहीं गिरी थी मार्केट। देखो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में गिरने से पहले मार्केट ने हमें संकेत भी दिया था कि मैं अभी गिरने वाली हूँ। कैसे, देखो ध्यान से देखना आप। देखो हमें सिर्फ यही दिखाया जा रहा था कि मार्केट स्विंग बना बना कर ऊपर की तरफ जा रही है, तो ये भी स्विंग होगा। और बिल्कुल देखो कितनी अच्छी कैंडल बनाई है, देखो कैंडल देखो कितनी अच्छी बनाई है। ये जो ग्रीन कैंडल बनी है ना ये वाली, ये देखो बहुत ही भयंकर ट्रैपिंग वाली कैंडल है, क्योंकि जैसे कि यहाँ पर कैंडल बन रही थी मार्केट ऊपर गई, फिर यहाँ पर कैंडल बनी मार्केट ऊपर गई, तो बिल्कुल सेम उसी तरीके से ये भी कैंडल बनी थी और काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर ने यहाँ पर ट्रेड भी ली और कॉल में, और वो बुरी तरीके से यहाँ पर देख सकते हो ट्रैप हो गए। तो उनका स्टॉप लॉस कहाँ पर होगा? उनका स्टॉप लॉस या तो इस ग्रीन वाली कैंडल के लो का होगा, तो उनका स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो गया। देखो अब जिसने यहाँ पर अपने एंट्री को एग्जिट कर दिया या जिसने एसएल लगाया होगा उसका तो कैपिटल बच गया होगा, लेकिन जिसने एसएल नहीं लगाया, जिसका जिसने अपना जो भी है एग्जिट नहीं किया, उसका क्या हाल हुआ वो यहाँ पर देख सकते हो। तो इसी तरीके से मैं बोलता हूँ एसएल ज़रूरी होता है, चाहे आप चार्ट पर लगाओ, चाहे आप सिस्टम पर लगाओ, कैसे भी लगाओ, पर एसएल होना चाहिए। और मार्केट खुद ब खुद संकेत दे देती है। एक कैंडल की क्लोजिंग होने के बाद टोटली मार्केट ये बता दी ये बता देती है कि मैं ऊपर नहीं जाऊंगी, टोटली मार्केट ने बता भी दिया है। तो यहाँ पर अपनी एग्जिट, अपना जो भी है पोजीशन से एग्जिट हो जाना चाहिए। उसके बाद मार्केट ने ये फॉल दिया है, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो कल काम हो चुका है। अब आज की बताइए बलराम भाई, आप आज क्या चल रहा है? भाई आज ना सिस्टम थोड़ा अलग है, आप खुद ब खुद देख सकते हो। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मूविंग एवरेज को रेसिस्टेंस मान रही है मार्केट और बार बार टच करके नीचे की तरफ आ रही है, आप खुद भी देख सकते हो। ये मूविंग एवरेज है पचास दिन का, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है। चलो हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे क्लिक करके देखते हैं कि पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है। भाई देखो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में भी ना बिल्कुल ईएमए के आसपास ही मार्केट है। मतलब अभी मेरे हिसाब से छोटे टाइम फ्रेम में मतलब कि मार्केट यहाँ से एक डाउन ट्रेंड हमें दिखा रही है, मतलब कि डाउन नीचे की तरफ आ रही है। और मार्केट का जो सपोर्ट है ना वो ये वाला लेवल है, ये वाला लेवल जो कि लेवल है तेईस हज़ार, तेईस हज़ार सौ के आसपास, तेईस हज़ार सौ तिरानवे के आसपास ये मार्केट का सपोर्ट है। अब रेसिस्टेंस मार्केट का कौन सा है भाई? रेसिस्टेंस देखो, स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस मार्केट का ये वाला लेवल है, क्योंकि ये एक फ्रेश सेलिंग एरिया है। यहाँ से कल के दिन बढ़िया सेलिंग की गई थी और मार्केट को नीचे गिराया गया था। अगर मार्केट ऊपर भी जाती है तो यहाँ से गिरने के चांसेस फिर से बन जाएंगे। एक बात और बताऊँ आपको, देखो पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में अगर आप देखोगे ना तो जो फर्स्ट कैंडल बनी थी ना, ध्यान से देखना, जो फर्स्ट कैंडल बनी थी तीस तारीख को, वो ये वाली बनी थी। अब ये वाली कैंडल बनने के बाद देखो कितनी भयंकर बुलिश कैंडल बनी है। आप एक बार साइकोलॉजी देखना मार्केट कैंडल की, और मार्केट देखो दिखा कैसा रही है और कर कैसा रही है मार्केट, बड़े ध्यान से गौर से देखना। भाई ये बताइए कि मुझे कि ये कैंडल जो ग्रीन बनी है ये मारूबुजू कैंडल है? बिल्कुल भाई मारूबुजू कैंडल है। एंड इस कैंडल ने इस रेड वाली कैंडल को इंगल्फिंग मतलब कि पूरा का पूरा दबोच भी लिया है। मतलब कि ये कैंडल हमें ये बता रही थी कि भाई साहब यहाँ पर टोटली बायर है और मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है। लेकिन आपको दिख रहा है कि मार्केट ऊपर गया है, नहीं गया है। हमने भी अभी कोई ट्रेड नहीं लिया, आप खुद भी देख सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। क्योंकि भाई मार्केट ना कुछ ना कुछ मतलब अलग करती रहती है, मार्केट का सिस्टम ऐसा ही है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से करना चाहिए। कैंडल भी ट्रैप कर देती है, ट्रेंड पता होना चाहिए। अगर आपको ट्रेंड पता है ना मार्केट का तो आप कर जाओगे काम। तो मैं इसका, हाँ यहाँ पर अभी हमने कोई ट्रेड वगैरह नहीं ली, वो ऑर्डर पर दिखा देता हूँ पोजीशन। यहाँ पर देखो कोई भी अभी हमने ट्रेड वगैरह नहीं ली है। तो ट्रेड बनेगी तो मैं आपको बताऊँगा ही, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सिस्टम है अभी कैंडल बनने के बावजूद भी मार्केट ऊपर नहीं गई, और ये कैंडल छोटी मोटी कैंडल नहीं है यार भाई साहब, मारूबुजू कैंडल है, उसके बाद भी मार्केट यहीं पर सस्टेंस कर रही है, मानते हो ना। तो यहाँ पर हमने हमारी कोई ट्रेड बनती है? नहीं बनती है, बिल्कुल नहीं बनती है। बिल्कुल देखो मैं मानता हूँ कि यहाँ पर पैटर्न बना है। आपके माइंड में क्वेश्चन होगा भाई साहब ये कैंडल जो बनी है ये मारूबुजू कैंडल है, और जब भी ये स्पॉट पर बनती है तो मार्केट ऊपर जाती है। भाई मैं मानता हूँ स्पॉट पर बनती है ऊपर जाती है, लेकिन आप एक चीज़ देखिएगा बड़ी गौर से कि मार्केट यहाँ से स्टार्ट होती है और नीचे की तरफ आती है। हर स्विंग देखो, हर स्विंग मार्केट का हर स्विंग के नीचे है।
मानते हो ना, हर स्विंग मतलब कि ये क्या है, छोटे टाइम फ्रेम में, जैसे कि एक दिन में या फिर दो दिन में मार्केट डाउन में है, डाउन ट्रेंड में। तो अगर मार्केट को अप ट्रेंड होना होगा तो मार्केट को ये वाला Level ऊपर की तरफ ब्रेक करना होगा, इस Level को ब्रेक करना होगा, इस Level को रिटेस्ट करके और फिर से ऊपर की तरफ जाना होगा। तो अपना टारगेट यहाँ तक का हो जाएगा, जो कि Level कौन सा है, तेईस हज़ार पाँच सौ का, तेईस हज़ार पाँच सौ साठ तक का। इस तरीके से, इस तरीके से चाहिए मुझे, तब मैं यहाँ पर कॉल में लूँगा, ठीक है ना। कैंडल तो है भाई थोड़ी ठीक ठाक, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये डाउन ट्रेंड में है और ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि ईएमए के अगर ऊपर होता तब तो मैं मान भी लेता, लेकिन ये ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है, इस कारण से थोड़ी सी दिक्कत है। एंड इस दिक्कत को थोड़ा सा सॉल्व हो जाने दीजिएगा, मार्केट को थोड़ा सा सस्टेंस। देखो दस बज चुके हैं, है ना। तो देखो या तो मार्केट जैसे कि यहाँ पर आ रही है, अगर मार्केट को अपना ट्रेंड चेंज करना होगा ना तो मार्केट इसके ऊपर जाएगी और इस तरीके से रिटेस्ट करके इस तरीके से ये वाला जो Level आप देख रहे हो ना, कौन सा, ये वाला Level, ये वाला Level, इस Level के ऊपर मार्केट जानी चाहिए, क्योंकि मार्केट तभी अपना जो नेक्स्ट, जैसे कि ये स्विंग बनाया मार्केट ने, फिर ये स्विंग बना रही है, है ना। तो अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो ये सपोर्ट मान लेते हैं मार्केट का, क्योंकि कैंडल यहीं पर बनी है, बुलिश कैंडल, छोटी मोटी कैंडल नहीं भाई साहब, ये पावरफुल कैंडल है, लेकिन फिर भी मार्केट ऊपर नहीं जा रहा है। इसका मतलब या तो यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, कौन सा Level है, तेईस हज़ार तीन सौ के आसपास, तेईस हज़ार चार सौ के आसपास का Level है, चार सौ साढ़े चार सौ के आसपास, है ना। तो यहाँ पर या तो रेसिस्टेंस ज़्यादा मतलब तगड़ा है, इस कारण से मार्केट ऊपर नहीं जा रही है, और ये डाउन ट्रेंड में भी है मार्केट। तो अपना ट्रेंड अगर मार्केट को चेंज करना होगा ना, तो मार्केट को जो ये स्विंग है ना, इस स्विंग के ऊपर ये वाला स्विंग बनाना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ से स्विंग इस तरीके से स्विंग बनाना पड़ेगा, और फिर इस तरीके से, इस तरीके से ये स्विंग, तो ऐसे हमारी एंट्री बनेगी। अभी पुट में कोई एंट्री बनती नहीं है, क्यों, कब तक नहीं बनती है पुट में एंट्री, जब तक कि ये वाला Level, देखो ये Level, ये वाला Level ख़तरनाक है, क्योंकि यहाँ से आप खुद देख सकते हो बाइंग आई है, कितनी भयंकर कैंडल बनी है। तो यहाँ पर हमारी पुट में एंट्री नहीं बनती, मानते हो ना। और पुट में एंट्री बने भी कैसे, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर, तो ऐसे पुट में एंट्री नहीं बन पाएगी और ना ही कॉल में एंट्री बन पाएगी। सिचुएशन के अनुसार आपको चलना है, अगर आपको मार्केट से पैसे कमाना है ना, तो देखो या तो यहाँ पर आइए, इस Level को ये क्रॉस नीचे करेगी तो यहाँ पर ये ज़रूर आएगी। अब यहाँ पर कोई कैंडल बनेगी ना, कोई बुलिश कैंडल कोई अच्छी सी, तो मैं यहाँ से बाय करूँगा। या फिर दूसरा आ, कारण मार्केट मतलब दूसरी सिचुएशन ये हो सकती है, मैं तब बाय करूँगा जब मार्केट इस स्विंग के ऊपर इस तरीके से स्विंग बनाए। बस ये दो ही कारण है। और देखो ईएमए के ऊपर भी जाना चाहिए भाई, मार्केट को ईएमए के ऊपर भी जाना चाहिए, तभी मैं बाय करूँगा, अन्यथा बाय नहीं करूँगा, ठीक है ना। तो ये सिचुएशन बनेगी तो मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं चलो आपको ओआई दिखा देता हूँ। ओआई चेक करना ज़रूरी है, आखिरकार क्या दिक्कत है भाई साहब, क्यों नहीं मार्केट ऊपर जा रही है, क्यों नहीं मार्केट अच्छे तरीके से नीचे आ रही है। Finnifty की एक्सपायरी है, ओआई ये वाला है, ओआई देखो ओपन इंटरेस्ट किसका है ये भाई, ये कॉल का है और ये पुट वाई है, ये कॉल वाई, ये वाला, ये वाई चेंज है एंड ये पुट वाई है, ये वाई चेंज है। अभी मैं कॉल वाई देखूँ तो कॉल वाई यहाँ पर उनसठ लाख है, तीन सौ पर उनसठ लाख है, तो अब इसी कारण से तीन सौ के ऊपर नहीं जा रही है। और यहाँ पर उनतालीस लाख है, तो इसी कारण से मार्केट ऊपर की तरफ नहीं जा रही है। अगर इसको तीन सौ के ऊपर जाना होगा तो अगर इसके ऊपर जाना होगा तो 300 का जो ओपन इंटरेस्ट है ना बासठ है, जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर उनतालीस, यहाँ पर पैंतीस, तो पैंतीस से यहाँ पर बढ़ना पड़ेगा, लाइक चालीस हो जाए, पैंतालीस हो जाए, तो ये ऊपर आ सकती है, है ना। तो ये चौंतीस हो गया कि घट गया कि हाँ, ये मुझे ऐसा लगता है ये घट सा गया, तो इसी कारण से थोड़ी सी दिक्कत है। तो अगर मार्केट गिरेगा भी तो कहाँ तक जा सकता है, मार्केट जा सकता है तेईस हज़ार एक सौ पचास तक, क्योंकि लास्ट जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ना वो तेईस हज़ार सौ का है, इकतीस लाख हुआ, तो यहाँ तक आने के चांसेस बन जाएंगे तेईस हज़ार एक सौ दस, एक सौ बीस तक। यहाँ तक मार्केट अगर नीचे आता है तो यहाँ तक आने के चांसेस बन जाएंगे। लेकिन देखो मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ कि जो ये वाला Level है ना, ये वाला Level, ये थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है। दिक्कत तो क्या करेगा, लेकिन हाँ यहाँ से यार बाइंग आई है इसलिए, और आज एक्सपायरी भी है, मार्केट कुछ अच्छा खासा हमें मूव दे भी नहीं रही है। लेकिन चलो मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखता हूँ कि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखो ये सिस्टम चला हुआ है, है ना। तो ये देखो ये Level है ना, जो ये वाला, ये वाला Level, ये वाला Level, यहाँ से मार्केट में बाइंग हुई है, तो इसलिए थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत है, है ना। देखो यहाँ पर भी मार्केट में बाइंग हुई है, यहाँ से मार्केट में बाइंग हुई है, तो ये वाला Level हमारे लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा है, मानते हो ना। तो ये Level टूटना चाहिए, उसके बाद ही कुछ हमारा पुट में एंट्री होगी, इससे पहले नहीं हो सकती। आप खुद ही देख सकते हो मैं पुट में एंट्री कैसे लूँ और मैं कॉल में एंट्री कैसे लूँ। कॉल में रेसिस्टेंस देखो ले रही है, देखो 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 ईएमए को रेसिस्टेंस मान रही है मार्केट, ईएमए को टच किया नीचे, ईएमए को टच किया नीचे, ईएमए को टच किया नीचे। अब ये ईएमए इस तरीके से आता जा रहा है, तो ये क्या है, ये मार्केट का डाउन ट्रेंड चालू हुआ है देखो, और ये यहाँ तक आने के चांसेस है। लेकिन उससे पहले ये वाला Level हमारे लिए एक सपोर्ट का काम कर रहा है, जो कि दिक्कत दे सकता है। आपको तो पता है हमारा स्टॉप लॉस दो सौ से तीन सौ का रहता है, तो अच्छी सी ट्रेड बनेगी, मैं उसके बाद ही ट्रेड करूंगा। ट्रेडर अभी मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर एक पैटर्न बन रहा है और यहाँ पर एक पिन बार कैंडल बनी है, तो यहाँ से मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस हैं। लॉजिक मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। अभी मैं आपको एक प्रीमियम प्राइस बाय करके दिखाता हूँ, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो हम ये वाला प्रीमियम प्राइस बाय कर रहे हैं, सिर्फ एक लोट से ट्रेडिंग कर रहे हैं। लॉजिक मैं आपको बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, लॉजिक बताऊंगा मैं आपको, ठीक है ना। अभी देख सकते हो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में इस तरह का सिस्टम बना हुआ है और पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में इस तरह का सिस्टम बना हुआ है। इस कैंडल के बनने के बाद मुझे बाय करना चाहिए था, स्कैल्पिंग बड़े आराम से हो जाती, लेकिन देखो मार्केट फिर से नीचे की तरफ आ रही है और कोशिश कर रही है नीचे गिराने की, लेकिन मेरे हिसाब से चांसेस थोड़े से कम है नीचे आने के, इसलिए मैं यहाँ पर बाय करने की कोशिश करता हूँ। एक लोट से मैं ट्रेडिंग करके आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर यहाँ पर मैंने ये बाय कर दिया है, आपके सामने एक ऑर्डर बाय कर दिया है और लॉजिक आपको लास्ट में बताऊंगा। देखो प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, उसका सारा का सारा सिस्टम मैं आपको बताने वाला हूँ। ज़्यादा चांसेस मार्केट के यहाँ से ऊपर जाने के हैं। देखो ज़्यादा ऊपर की मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं ज़्यादा ऊपर की नहीं बोल रहा हूँ, हमारा सिर्फ टारगेट 500 का रहता है, तो स्कैल्पिंग बड़े आसानी से यहाँ से आराम से यहाँ पर हो सकती है। तो ज़्यादा ऊपर नहीं, मैं यहाँ तक की बोल रहा हूँ कि मार्केट यहाँ तक आने के चांसेस हैं। अगर यहाँ पर आ गई मार्केट तो यहाँ तक भी जा सकती है मार्केट, ठीक है ना। ये बिल्कुल फोकस के साथ आपको देखना है, कोई ज़्यादा इसमें वो नहीं है। एंड लॉजिक मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी मैं आपको पोजीशन डिटेल्स दिखा देता हूँ, क्योंकि पोजीशन दिखाना ज़रूरी है। और काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर के क्वेश्चन होते हैं कि आप चार्ट वगैरह चेंज कर लेते हो, कैंडल वगैरह। अरे भाई ये देखो, ये पाँच मिनट का मैंने ओपन किया है, वो पंद्रह मिनट का ओपन किया है। तो और आपको तो पता है रिफ्रेश वगैरह मैं करता रहता हूँ, होता रहता हूँ यार, ऐसा थोड़ी ना होता है। अभी देखो मार्केट ऊपर जा रही है ना, तो गई यार, अपना तो प्रॉफिट हो गया लगता है मुझे। तो बिल्कुल इसी तरीके से ट्रेडिंग करते हैं। और ये पोजीशन भाई साहब, ये नेट, इस नेट ने खा लिया भाई साहब। एक मिनट रुको, मैं अपना वाईफाई बंद करता हूँ और ये अब चलाता हूँ। <laughs> नेट ने खा लिया, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ये देखो आ गई पोजीशन, आ गई है। और पोजीशन डिटेल्स में अभी देख सकते हो 300, 321, 326 का प्रॉफिट हो रहा है भाई। अपना 500 का टारगेट रहता है। और देखो मैंने आपसे क्या कहा था, मार्केट यहाँ तक आने के चांसेस हैं। अगर यहाँ तक आ गई तो वो यहाँ भी चली जाएगी गारंटी के साथ, ठीक है ना। क्योंकि सिचुएशन मैं आपको बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी अपना प्रॉफिट टारगेट कंप्लीट हो जाने दो। अरे वाह यार, हो गया अपना टारगेट कंप्लीट। मैं चाहता हूं तो इसको एग्जिट कर सकता हूं, लेकिन मैं सस्टेंस भी, सॉरी होल्ड भी कर सकता हूं, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आने के चांसेस इसके हैं, ठीक है ना। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है भाई, देखो नियम नियम है, और मुझे पता है कि आप मुझे फॉलो करते हैं, तो मैं नियम के अनुसार काम करूँगा भाई साहब। अरे यार ये फिर चला गया <laughs> लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आएगा फिर से आएगा, इंतज़ार करते हैं एंड फिर से ये प्रॉफिट होगा और फिर उसमें एग्जिट करके आपको बताता हूँ। लॉजिक मैं आपको बताऊँ, देखो स्कैल्पिंग, मैंने यहाँ पर स्कैल्पिंग का मेरा माइंडसेट है, यहाँ पर कोई बड़ा टारगेट मेरा नहीं है, यहाँ पर ओनली स्कैल्पिंग यहाँ पर मैं करना चाहता हूँ, ठीक है ना। तो अभी आप देख सकते हैं, और यहाँ पर अपना 600 का प्रॉफिट हो गया था आपके सामने, लेकिन मैंने एग्जिट नहीं किया। वो आपको पता है थोड़ा बहुत लालच आ जाता है, हर किसी के अंदर आ जाता है भाई साहब, हमारे अंदर भी आ जाता है और आपके अंदर भी आ जाता है। लेकिन आपको पता होते हुए भी कि लालच आ गया तो काम ख़त्म है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, चल भाई ऊपर जा, और 500 का प्रॉफिट होते ही भाई साहब एग्जिट कर दूंगा मैं तो अब तो। <laughs> ऐसे ही कहते हैं हम, आप भी ऐसे ही करते होंगे कि बस हज़ार का प्रॉफिट हो जाए मैं एग्जिट कर दूंगा। अब हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा ना, फिर ये बोलोगे कि यार 1200 का हो जाए बस, बारह पंद्रह सौ का हो जाए चला था, तो वो फिर हज़ार से फिर कम हो जाता है, वो फिर कितने का हो जाता है, सात सौ आठ सौ का हो जाता है। फिर आप कहते हो कि यार हज़ार का ही हो जाए चला था, हज़ार का ही कर दूंगा मैं। तो वही सिचुएशन अभी मेरे साथ हो रही है, जो कि अभी आप देख सकते हो। <laughs> सो कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब, मैं आपके सामने पाँच सौ का ही कर दूंगा बस, क्योंकि बेटे को नियम है अपना टारगेट, अपने टारगेट के हिसाब से मैं 500 का ही कर देता हूँ। देखो 500 हो गया। कैंडल देख लेता हूँ कि कैंडल थोड़ी खतरनाक बनी है यहाँ पर। हाँ शाबाश, एक बार एक सिर्फ एक ऊपर झटका दे दे बस, सिर्फ और सिर्फ एक बार। अरे ये नहीं करेगी भाई साहब, ही करना पड़ेगा, देखो <laughs> ये नहीं करने वाली, कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी आसानी से। देखो जब आप ट्रेड करो ना तो रिलैक्स रिलैक्स होकर ट्रेड किया करो, ज़्यादा पैनिक में आकर मत बैठा करो। वो पैनिक में आकर तो आपको तब बैठना पड़ता है जब आपको मतलब ऐसा लगे कि भाई साहब मेरी ट्रेड मतलब गड़बड़ हो सकती है, कभी भी लॉस हो सकता है, वो तब आपके साथ होता है। आप पैनिक में बैठे रहते हो, डरे बैठे रहते हो कि यार भाई साहब ये लॉस हो गया तो। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता हूँ। मैं ऐसा क्यों नहीं करता हूँ? अरे भाई साहब देखो, मैं ऐसा क्यों नहीं करता हूँ, क्योंकि मुझे पता है। अब जिसको पता होगा वो क्यों डरेगा, आप, आप ही बताइए। तो ये कैसे होगा? ये सीखने से होगा, है ना। तो ऐसे आपको रहना है अपनी ट्रेड पर सस्टेंस बनाकर, और जो भी है ये प्रॉफिट होने वाला है। मैं तो भाई साहब अब, अब क्या एग्जिट कर ही दूंगा और तो भाई कहीं भी जाइए फिर ये, ये पाँच सौ का प्रॉफिट होगा, इसमें दिक्कत मत लो आप। अरे यार ये फ़ोन भी ना जब भी बंद हो जाता है। ये देखो पाँच सौ इक्कीस हो चुका है, अब मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ। अरे भाई साहब कर दूँ क्या? भाई साहब कर दूँ क्या? अरे कर दे यार, लो तो ये अपने पाँच छः सौ रुपये का हो गया देखो। और ये, ये यहाँ तक जाने के चांसेस है। मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ तक आएगी, अगर यहाँ तक आ गई तो फिर ये यहाँ तक जाएगी, देख लेना आप खुद, ठीक है ना। अब देखो अपना लगभग पाँच सौ अट्ठानवे का प्रॉफिट हो चुका है। एक सौ सत्तावन पे सेल किया है, एक सौ तैंतीस पे आपके सामने मैंने इसको बाय किया था। सिंपल सा लॉजिक है, कोई ज़्यादा बड़ी इसमें बात नहीं है कि भाई ज़्यादा बड़ी बात है। मैं आपको बता देता हूँ, डिटेल्स दिखा देता हूँ एक बार। टुडे हिस्ट्री यहाँ पर देख सकते हो। एग्जीक्यूट मैंने दस इक्कीस पे बाय किया था, दस छब्बीस पे सेल कर दिया। ए, मतलब कि पाँच मिनट का खेल है, सॉरी पाँच मिनट के खेल है और पाँच मिनट में अपना काम ख़त्म हो चुका है। एक सौ तैंतीस पे बाय किया था, एक सौ सत्तावन पे सेल कर दिया है। टोटल बाय वैल्यू तैंतीस सौ छियालीस रुपये, ठीक है ना। देखो ये कैंडल ऊपर जा रही है, अरे भाई साहब जाएगी, लेकिन मैं ना मानता भी तो नहीं हूँ ना कि भाई साहब थोड़ा डर जाता तो प्रॉफिट बढ़ जाता। अभी देखो हमने सेल किया था एक सौ सत्तावन पर, प्राइस क्या चल रहा है एक सौ इक्यानवे, सेल किया था एक सौ सत्तावन पर, प्राइस देख सकते हो कितना चल रहा है, तो देख सकते हो भाई। लेकिन मैं फिर डट गया मैं अपने नियम पर, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपसे बता रहा हूँ कि अगर ये यहाँ तक जाने के चांसेस है, मैंने आपको स्टार्टअप में कहा था, लेकिन मैं नहीं डटा, क्योंकि इससे आपके ऊपर गलत इफेक्ट पड़ेगा मेरी वजह से। क्योंकि देखो मैं अगर अपने नियम पर नहीं बना रहूँगा ना तो इससे फिर आपको भी दिक्कत होगी, आप भी अपने ट्रेड पर बने रहोगे, फिर दिक्कत हो सकती है ना। क्यों मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि आपको नियम के साथ आगे बढ़ाना है, नियम के विरुद्ध नहीं आपको मतलब धकेलना है। तो ये चाहे दो सौ का हो जाए, चाहे पाँच सौ का हो जाए, छः सौ का हो जाए, मुझे उससे कुछ नहीं लेना। हाँ मैं अगर वैसे ट्रेड करता, ये मैं वीडियो नहीं बनाता तो मैं कर सकता था, क्योंकि इसको आप नहीं देखते फिर, और ये आप देख रहे हो तो इससे आपको गलत इफेक्ट पड़ेगा कि भाई साहब बलराम भाई ने नियम पर काम नहीं किया, नियम पाँच सौ का रहता है तो इसलिए बलराम भाई ने जो भी है वो होल्ड किया, इस कारण से वो प्रॉफिट हो गया है। तो इसलिए मैं नियम पर बना रहा है और मैंने सेल कर दिया। अब देखो ये नब्बे का हो गया, दो सौ का भी हो जाएगा। इसमें अफसोस नहीं करना है आपको कि मैं इसको सेल नहीं करता तो इतना प्रॉफिट हो जाता, नहीं यार ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। नियम के साथ काम करोगे तो आगे जल्दी बढ़ोगे। तो आज फिर से अपना टारगेट कंप्लीट हो चुका है, पाँच सौ अट्ठानवे का प्रॉफिट हो चुका है। और ये देखो चांसेस इसके, अब मैं लॉजिक बता देता हूँ यार, मैं बातों बातों में लॉजिक भी बताना भूल जाता हूँ। मैंने आपसे एक बात कही थी कि जो ये Level है ना, ये वाला Level, ये वाला सपोर्ट का काम कर रहा है। माना कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड है, लेकिन यहाँ पर मार्केट जो ये वाली कैंडल बनाई थी ना, जो ये बुलिश कैंडल बनाई थी, ये ऐसे ही नहीं बनी है यार।
इसमें कुछ बात है तभी ये बनी है। यहाँ पर जो ये कैंडल बनी है ना, ये मारूबुजू कैंडल है और ये ऐसे ही नहीं बनी है, कितनी पावरफुल कैंडल है। देखो यार विक है इसमें, कुछ भी नहीं है, छोटी सी विक है ऊपर नाम चारे की। तो इसमें बायर हैं, तो इस लेवल पर बायर हैं, ये सपोर्ट का काम कर रहा है। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखो, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में देखो, ये देखो एक यहाँ पर एक पैटर्न भी बन रहा है, मेरे हिसाब से डब्लू सा बन रहा है। देखो ये डब्लू भी बन रहा है, यहाँ पर बन रहा है ना। देखो अगर आप गौर से देखोगे तो ये डब्लू भी बन रहा है। और पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में कैंडल की क्लोजिंग हो गई थी यहाँ पर ऊपर, ध्यान से देखो कैंडल की क्लोजिंग हो गई थी ना पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में। इक्कीस, ये मूविंग एवरेज इक्कीस दिन का है, इक्कीस, इक्कीस वाला है ये, और ये है फिफ्टी वाला पंद्रह मिनट में, ठीक है ना। तो पंद्रह मिनट के ऊपर भी मार्केट जा रही है, देखो सॉरी पचास दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट है एंड यहाँ पर 21 दिन के मूविंग एवरेज की मार्केट ऊपर है। सिंपल सा लॉजिक है, ऊपर है तो बुलिश है। ऊपर कैंडल की क्लोजिंग हो गई और यहाँ पर ऊपर चल रही है, और यहाँ पर ये वाली कैंडल बनी थी। कितने हिंट, मुझे कितने हिंट मिले आपको पता है? सबसे पहला हिंट सपोर्ट, ये वाला लेवल मान गए, ये वाला लेवल मेरे लिए सपोर्ट था। क्यों क्यों सपोर्ट था भाई तेरे लिए? क्योंकि यहाँ पर जब कल के दिन मार्केट आई थी तो यहीं से देखो कैंडल को ऊपर कर दिया गया था, वन प्लस में करो। सेकंड यहाँ पर एक डोजी कैंडल बनी है जो कि हमें एक बुलिश सिग्नल देती है। डोजी कैंडल, ये डोजी कैंडल प्लस में, अरे प्लस में हो जा, प्लस में एक और ईएमए के ऊपर है, ये लो एक और ईएमए, अरे भाई ईएमए कहाँ गया, ये ईएमए। देखो तीन चार चीज़ मिली है, तीन चार चीज़ मिलने के बाद मैंने यहाँ पर ट्रेड ली है, ऐसी ट्रेड नहीं मिली है मैंने। सपोर्ट का लेवल यहाँ पर मार्केट ने आ, मुझे दिखाया है, ईएमए के ऊपर मार्केट यहाँ पर गई है, पाँच क्या बोलते हैं, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में इक्कीस दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट है, सपोर्ट है, कैंडल बनी है, बुलिश कैंडल। तो इतने सिग्नल मिलने के बाद मार्केट ऊपर जाएगी जाएगी। और मैं आपसे क्या कह रहा था, मार्केट यहाँ तक आएगी, मानते हो ना, वो यहाँ तक आई भी है मार्केट। अपना प्रीमियम प्राइस दिखाऊँ आपको, अरे कहाँ गया भाई साहब, लुक गया क्या? एक सौ तिरानवे का चल रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, दो सौ का भी हो जाएगा, टाइम आने पर दो सौ का भी हो जाएगा। तो इस तरीके से यार काफ़ी चीज़ मिलाने के बाद मैं ट्रेड लेता हूँ, आपके सामने ही है यार सब कुछ। बताओ मैंने क्या किया है, है ना, कुछ नहीं किया है ना, तो बस सिंपल सा है। अपना टारगेट पाँच सौ का है ना, तो पाँच सौ पर ही काम कर दिया मैंने, नहीं तो वो भाई साहब हज़ार का भी हो जाता अब तक तो, लेकिन मैं समझा करो आप। तो इस तरीके से आपको ट्रेड करनी है सही माइंड सेट से। मैं मॉर्निंग से बैठा था, मुझे कोई पैटर्न, मुझे कोई सिग्नल मिला ही नहीं था। मॉर्निंग से मैं चुपचाप बैठा था, कहाँ से, यहाँ से ती, तीस तारीख को मार्केट ओपन, कोई मुझे बाइंग नहीं मिली। इस कैंडल पर भी मैंने बाई नहीं किया, समझ रहे हो ना आप, इस कैंडल पर भी मैंने बाई नहीं किया क्योंकि मुझे पता था कि जाएगी तो सही मार्केट ऊपर, लेकिन अभी चांसेस नहीं है। कोई मुझे यहाँ पर कोई कैंडल नहीं मिली। और आपको तो पता है मेरी फेवरेट कैंडल ये रहती है, पिन बार, हैमर और ये इस तरीके की ऐसी कैंडल मेरी फेवरेट कैंडल रहती है। ये बिल्कुल एक मारूबुजू कैंडल है और इंगल्फिंग पैटर्न भी यहाँ पर इन्होंने बनाया है, लेकिन फिर भी मार्केट ऊपर नहीं गई। लेकिन हाँ एक शर्त है, एक चीज़ है कि मार्केट इस कैंडल के नीचे नहीं आई, ये इस कैंडल के नीचे नहीं आई जब से ये कैंडल बनी है, नहीं आई ना, क्योंकि यहीं से मार्केट में देखो बाइंग आई है, तो इसी कारण से मुझे यहाँ पर कंफर्मेशन मिली है। बात वो ये लिया मैंने इस कैंडल पर ही है, लेकिन मार्केट फिर से यहाँ पर आई है तब लिया है, मानते हो ना, तो देख लो, बस इतनी सी बात है, ठीक है ना। अब देखो ओआई के ऊपर भी आपका डिस्कस रहता है कि भाई ओआई क्यों नहीं दिखाया आपने। देखो मैं आपसे एक बात बता रहा था, ऑप्शन चैन पर चलता हूँ, ये ओआई है, ये 300 पर सैंतालीस, अभी कितना दिखाया था मैंने आपसे, एक बार बैक करके देखिएगा पीछे वीडियो, मैंने आपसे कितना दिखाया था यहाँ पर ओआई है 300 पर लगभग पैंसठ से छियासठ सड़सठ के लगभग, और इस तरफ का ओआई मैंने कितना दिखाया था, अब मुझे ये बताइए किस तरफ का ओआई बढ़ा है। यहाँ पर कितना बढ़ा है, 50 लाख हो चुका है, यहाँ पर तिरपन लाख हो चुका है, यहाँ पर अट्ठावन लाख हो चुका है, ओआई बढ़ा, बढ़ गया ना, और इस तरफ घट गया। तो इसी कारण से मैं ओआई भी देख रहा था, ये बात नहीं कि ओआई नहीं देख रहा हूँ मैं, ओआई ओपन इंटरेस्ट भी देख रहा हूँ। तो काफ़ी चीज़ें मिलाने के बाद मैंने ये ट्रेड ली है, वो ट्रेड में आप प्रॉफिट देख सकती हो। ज़्यादा इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, अगर मैं ज़्यादा क्वांटिटी लेता तो इसमें अच्छा प्रॉफिट हो सकता था, लेकिन ये सिर्फ आपके लिए पाँच हज़ार से ट्रेडिंग मैं आपके लिए कर रहा हूँ, इसलिए बोलता हूँ कि कुछ ना कुछ डेली सीखिएगा। और यार वीडियो को आप लाइक बहुत कम करते हैं, मैंने देखा है कि जैसे कि मान के चलो यार एक हज़ार बंदे मतलब वीडियो को देख रहे हैं, एक हज़ार ट्रेडर देख रहे हैं, तो एक हज़ार का मैं यार एवरेज लेके चलता हूँ कि हंड्रेड लाइक तो होनी चाहिए, मतलब कि दस परसेंट भी लाइक नहीं कर रहे हैं। मतलब टोटली मैं देख रहा हूँ कि छः सौ लाइक, मतलब एक दस हज़ार व्यूज़ पर, दस के व्यूज़ पर छः सौ लाइक, मतलब एक हज़ार लाइक होगी ना, एक के लाइक होगी दस, जब दस परसेंट होगा, मतलब कि नब्बे परसेंट लोग यार वीडियो को लाइक ही नहीं कर रहे। और मैं यहाँ पर आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरीके से ट्रेड करें, इस तरीके से ना करें, इस तरीके से आपका स्टॉप लॉस लग जाएगा, इस तरीके से आपका पैसा जो भी है चला जाएगा। मैं इतनी यहाँ पर बातें बता रहा हूँ और आप जो भी है वीडियो को लाइक भी नहीं करते, क्या बात है यार, है ना, अजीब बात है, जो भी अलग बात है। मैं इतने यहाँ पर बड़ी बारीकी से समझा रहा हूँ आपको, और आप एक, एक अंगूठा नहीं दबा सकते थे, देखो ऐसे दबाना है ऐसे, वो भी नहीं दबा सकते, क्या बात है यार, मान गया, ऐसे नहीं करना चाहिए यार भाई, समझा करो यार, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखो अगर आपको अच्छा लगे ना तो कर दे, और अच्छा ना, एक देखो एक परसेंट अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिली है, एक परसेंट, अरे यार एक परसेंट तो लिख दूँ, एक परसेंट भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन मिली है तो लाइक कर दीजिएगा, अगर एक परसेंट नहीं मिली है ना तो डिसलाइक कर दीजिएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो आज की वीडियो में इतना ही, एंड मैं इसको लिख लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, फिर मैं आपको बताता हूँ। सो ट्रेडर अभी देखो यहाँ पर मैंने लिख लिया है, तीस तारीख है, तीस जुलाई है, सात महीना चौबीस, पाँच सौ अट्ठानवे का प्रॉफिट है अपना, एंड लॉस अभी है नहीं। देखो ये जो अभी ये कैंडल बनी है ना, ये इस तरीके की सिचुएशन बनी है। मैं आपसे क्या कह रहा था, अगर मार्केट को अप ट्रेंड होना होगा ना यहाँ से, तो जो ये वाला स्विंग है ना, तो ये इस स्विंग को मतलब इस स्विंग से ऊपर स्विंग बनना चाहिए मार्केट का। अगर इस स्विंग से ऊपर स्विंग बन गया ना तो यहीं से मार्केट ऊपर चली जाएगी, ध्यान देना इस बात को, ठीक है ना। ये मार्केट का सपोर्ट है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं देखो आपको सिखाना चाहता हूँ, मैं आपको ट्रेड नहीं देना चाहता, ना ही टिप्स देना चाहता हूँ कि अब बाय कर ले, ये मुझे बहुत बेकार लगता है। मैं सिर्फ सिखाने पर फोकस करता हूँ एंड मेरी वीडियो सिर्फ वही देखते हैं जो सीखना चाहते हैं, ठीक है ना। अपने आप को डाउन नहीं करना चाहते, जो अपने आप को आगे बढ़ाना चाहते हैं एंड अपना करियर बनाना चाहते हैं Stock Market में, तो वो सीखना चाहते हैं, वो ट्रेड नहीं लेना चाहते। अगर वो लॉस कर रहे हैं तो किस कारण से कर रहे हैं या किस कारण से वो प्रॉफिट कर रहे हैं, वो बात उनको पता है और उन पर उस, वे काम करेंगे तो वो आगे ज़रूर बढ़ेंगे। प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट पर उनको काम कर रहा है, ये देखना है, अपनी किताब में लिखना है शाम को कि मेरा प्रॉफिट क्यों हुआ, मैंने कैसे ट्रेड ली, किस कैंडल पर ट्रेड ली, क्या देखा मैंने, और लॉस हुआ तो क्यों हुआ, मेरी क्या गलती थी, मैंने स्टॉप लॉस नहीं लगाया, मैंने सही एंट्री नहीं ली, मैंने वैसे ही एंट्री ले ली, कोई कैंडल दिखी या वैसे ही बस मार दी ट्रेड किसी के कहने पर, कैसे, क्यों, क्या और कब, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तभी आप आगे बढ़ पाओगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you. और ओके, एक मिनट, एक मिनट, <laughs> ये देखो, ये चांसेस मैं आपसे बोल रहा था ना कि मार्केट यहाँ तक आएगी तो बढ़िया प्रॉफिट हो जाता अपना। कितना हो गया भाई सब, 207 का, देखो हो गया ना 213 14 का, एक सौ सत्तावन पे बाई किया था, 50 पॉइंट मिल गए हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। Bye bye, tata, see you, जय श्री कृष्णा सभी को।